नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर Download Speed Setting कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपको जाना है डाउनलोड स्पीड टेस्ट, आप कितना स्पीड से कर सकते हैं आपके डिवाइस पर, तो वो दोस्तों आपके नेटवर्क पर डिपेंड करते हैं। तो उसके लिए दोस्तों हमें टेस्ट करना होगा नेटवर्क टेस्ट। ठीक है, तो नेटवर्क को यहाँ पर टेस्ट करना होगा कि कितना स्पीड यहाँ पर अभी हमारा जो नेटवर्क है वो पकड़ रहा है। उसके बाद ही दोस्तों आपको ये चीज़ जो है पता चलेगा कि आपका जो डाउनलोड है वो कितना स्पीड से होने वाला है, ठीक है, आपके डिवाइस पर। तो अगर आपको भी जानना है तो पूरा प्रोसेस को यहाँ पर देखें, मैं आपको शो करके बताऊंगा कैसे कैसे करके आपको देखना होगा डाउनलोड स्पीड कितना में हो रहा है। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा देर किए बगैर शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो हमें करना क्या होगा, उसके लिए हमें जाना है सेटिंग पर। सबसे पहले तो दोस्तों आपका यहाँ पे नोटिफिकेशन को ओपन करें, नोटिफिकेशन सेट पर जाए, नोट एंड स्टेटस बार को ओपन करके आपको ये ओपन कर देना है शो कनेक्शन स्पीड, यानी कि आपको ऊपर में ये शो करेगा कि आपका जो नेटवर्क स्पीड है कितना स्पीड में जा रहा है। ठीक है, तो उससे आपको ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि आपका नेटवर्क कितना स्पीड है। अभी दोस्तों आप जाइए SIM card and mobile network पर, उसके बाद नीचे में जाके एडवांस सेटिंग को ओपन करें। उसके बाद आप जाइए मोबाइल नेटवर्क डायग्नोस्टिक पर, तो यहाँ से अपना टेस्ट कीजिए नेटवर्क को। ठीक है, तो अभी दोस्तों आप देख सकते हैं अभी जो नेटवर्क चल रहा है वो है ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन के बी एस। तो इंटरनेट कनेक्शन इस नॉर्मल यहाँ पर आपको बता रहा है। ठीक है, तो ओके आपको कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप इस तरीके से आप नेटवर्क स्पीड को देख सकते हैं। अभी दोस्तों आप प्ले स्टोर पर जाइए, अगर आपको कोई ऐप डाउनलोड करना है, जैसे कि यहाँ पर चलिए, ये तो हो गया दोस्तों प्री रजिस्टर वाला गेम। ठीक है, तो कॉल ऑफ ड्यूटी, तो इसको इंस्टॉल करने के ट्राई कीजिए और दोस्तों आपको ऊपर में शो करेगा, तो इसको मुझे डाउनलोड नाउ ही करना होगा। तो दोस्तों ऊपर में आप देख लीजिएगा, ठीक है, मैं आपको शो करके बताना चाहूँगा यहाँ पे। तो आप ऊपर में देख सकते हैं मेरा जो अभी स्पीड है डाउनलोड का वो है 403 के बी एस। तो ये बढ़ के आगे भी जा सकते हैं या फिर घट भी सकते हैं। ठीक है, तो अभी दोस्तों यहाँ पर मेरा जो डाउनलोड है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट में डाउनलोड होगा। अगर आपका जो के बी एस रेट है 500 के आसपास में होते हैं, ठीक है, तो वो स्पीड नेटवर्क पकड़ लेते हैं। तो दोस्तों आपका जो डाउनलोडिंग स्पीड है वो जल्दी से जल्दी हो जाएगा। और डाउनलोडिंग स्पीड अगर आपको देखना है तो दोस्तों आप ऊपर में जो मैंने आपको शो करके बताया, आप अपने स्टेटस बार से देख सकते हैं आपका Download Speed Setting, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको डाउनलोड स्पीड देखना है कितना स्पीड से हो रहा है, आपको जानना है कितना स्पीड आपका डाउनलोड हो सकते हैं अभी। तो दोस्तों वो सब आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। पहले नेटवर्क को टेस्ट करके देखिए, नेटवर्क नॉर्मल होने से एक बार जाके आप डाउनलोड करके देखिए, डाउनलोड स्पीड आपको दिख जाएगा और आपको ये पता चल जाएगा कि आपका जो डाउनलोडिंग है वो अभी के लिए कितना फास्ट हो रहा है, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग पर अगर आपको कोई भी चीज़ें जानना है तो दोस्तों आप सिंपली comment कर दीजिए। कोई भी प्रॉब्लम है तो उसका भी हम सॉल्यूशन बता देंगे, आप सिंपली comment पर बता दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.